नमस्कार, मैं राजेंद्र Bansal, वास्तु सलाहकार, आज फिर आपके साथ East Facing Grocery Shop यानी पूर्वमुखी किराने की दुकान के बारे में चर्चा करेंगे। जो मैं आपको बातें बताने जा रहा हूँ, आपकी अपनी दुकान मेन मार्केट में है या आप अपनी दुकान को रेनोवेट करने जा रहे हैं या दुकान खोलने जा रहे हैं, किसी कारण से आपकी अपनी दुकान नहीं चल रही है, अच्छे रिजल्ट नहीं है, अच्छा कस्टमर नहीं आता है, प्रॉफिट आपको नहीं मिल रहा है, तो आपको अच्छे प्रॉफिट के लिए अपनी दुकान के अंदर सीटिंग और सेटिंग कैसे करनी चाहिए, कैसे माल का रख रखाव करना चाहिए, जो चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ मेरे अनुसार यदि आप करते हैं, क्योंकि मैं अपना अनुभव और साथ में वास्तुशास्त्र के अनुसार, वास्तुशास्त्र के हिसाब से और अपने अनुभव के हिसाब से आपको जो जानकारी देने जा रहा हूँ, आप मेरे अनुसार सेटअप करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है, मेरा अनुभव ये कहता है कि आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर प्राप्त हो जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा, आप अपनी दुकान को रेनोवेट करने जा रहे हैं या नहीं बनाने जा रहे हैं तो आपको किस तरीके से अपनी दुकान के अंदर सेटअप करना चाहिए। सबसे पहले आपके अपने यहाँ आपकी अपनी दुकान मेन मार्केट में है, रोड पर है या गली में है, बाहर का जो एरिया है, दुकान के फ्रंट का जो एरिया है वो नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा, ऊंचा नीचा, टूटा हुआ, उबड़ खाबड़ नहीं होना चाहिए। उस कंप्लीट एरिया को आपने क्या करना है, साफ कराना है। आपकी दुकान के बाहर कोई इलेक्ट्रिक पोल है, टेलीफोन का खंभा है या टेलीफोन का कोई बॉक्स है या इलेक्ट्रिक कोई बॉक्स है या ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, तो उसके आसपास का कोई कचरा, कोई मलबा, कोई ईंट, अधे रोड़े, मिट्टी पड़ी हुई है तो वो सब आपने साफ करानी है। लेकिन इस चीज़ साफ कराते हुए इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कहीं किसी को करंट ना लग जाए, क्योंकि ट्रांसफार्मर लगा होता है तो जाल भी बन जाता है, जाल में करंट ना हो, सावधानी पूर्वक आपने सारे एरिया को साफ कराना है। कोई पेड़ है, पेड़ के आसपास मिट्टी इकट्ठी हो जाती है, वो मिट्टी भी आपने जरूर निकालनी है, क्योंकि होता क्या है कि पेड़ के आसपास जब सुबह के समय सफाई होती है, सरकारी कर्मचारी आते हैं सफाई करने या आपका अपना स्टाफ सुबह के समय सफाई करता है, उस सारे कूड़े को इकट्ठा करके, खंबा है तो खंबे के पास कर दिया जाता है, कोई पेड़ है तो पेड़ के पास इकट्ठा कर दिया जाता है। तो इस तरीके से जितना भी जहाँ भी आपके अपने यहाँ फ्रंट में सामान, मिट्टी, मलबा, अड़ंगा, कूड़ा इकट्ठा किया हुआ है, उस सारे को आपने उठवा देना है।
इसके साथ में आपकी दुकान के बाहर बिजली की तारें, टेलीफोन की तारें, केबल की तारें गई हुई हैं, जाल बना हुआ है। मैं आपको कहूँगा बिजली वाले को बोल के, केबल वाले को बोल के वो बिजली की तारें सभी इकट्ठी करा दें। जो इकट्ठी होने लायक हैं उनको इकट्ठी करा दें, जो जाल बना हुआ है कोशिश करें उस जाल को ख़त्म कराने की कोशिश करें। और सारी की सारी तारें आपके अपने शटर के लेवल से ऊपर होनी चाहिए, दुकान के आगे नीचे की ओर नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ में जो आपके अपने यहाँ फ्रंट में नाली बनी हुई है, उस नाली के ऊपर जाल लगा हुआ है या आपके अपने पत्थर लगे हुए हैं, यदि वो टूटे हुए हैं तो उनको आपने ठीक कराना, बदलने हैं। पत्थर जो जब आप रखेंगे वो पत्थर ऊंचे नीचे नहीं होने चाहिए, स्मूथ करके मिस्त्री को बुला के मसाला लगवा के, सीमेंट लगवा के ठीक से उन पत्थरों को लगवाएं, जाल को लगवाएं। इसी के साथ में पत्थर लगवाने से पहले मैं आपको एक बात और कहूँगा, आपने नाली को भी साफ जरूर कराना है। नाली को साफ करा के आगे पीछे जाल लगवा के, जाल का मतलब सरिये का जाल लगवा के, जिससे कि थैली वगैरह कूड़ा आपकी अपनी नाली के अंदर ना जाए। इसी के साथ में मैं एक बार एक बात और कहूँगा, आप अपने यहाँ पर जो नाली है उसके अंदर हर वक्त पानी चलता है, तो आपने जाल लगवाना है। यदि पानी नहीं चलता है, डराई रहती है, सिर्फ बरसात बरसात के समय में पानी आता है, तो आपने अभी सिर्फ एक बार क्लीन करा के पत्थर रखवा देने हैं। और दो पत्थर इस तरीके से भी रखवाने हैं, कभी नाली की सफाई करनी हो तो पत्थर हटाएं या जाल हटाएं और सफाई हो जाए। आपने अपने यहाँ पर फ्रंट में फुटमैट पायदान जो डालना है वो आपका अपना ब्राउन कलर का आएगा या हरे रंग का आएगा। शटर के ऊपर जो कलर आना है वो आपका अपना ब्राउन कलर या लाइट ग्रीन कलर, हरा रंग। इसके साथ में आप पीले रंग का भी शटर पर पेंट कराना चाहें तो शटर के ऊपर येलो कलर का भी पेंट करा सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ आपकी अपनी दुकान बाहर रोड लेवल से ऊंची होनी चाहिए, चाहे हल्की सी ऊंची हो, चाहे फुट डेढ़ फुट दो फुट ऊंची हो, ऊंची होनी ही चाहिए। जो फ्रंट में आपके यहाँ ज़्यादा ऊंची है, जो पैडी जो स्टेप बनते हैं वो स्टेप पर जो पत्थर लगा होना चाहिए, या तो हरे रंग का पत्थर लगा होना चाहिए या ब्राउन कलर का पत्थर लगा होना चाहिए, या फिर आपका अपना वाइट कलर का, क्रीम कलर का, ऑफ वाइट कलर का पत्थर लगा होना चाहिए। वो पत्थर आपका स्लिपरी नहीं होना चाहिए।
मैट यानी रफ पत्थर लगा होना चाहिए, क्योंकि स्लिपरी पत्थर होगा तो कोई ना कोई कस्टमर गिर सकता है। इसी के साथ में जो स्टेप आपके यहाँ बने हुए हैं वो स्टेप आपके एक लेवल के बने होने चाहिए। कोई छः इंच का बना है, कोई सात इंच का बना है, इस तरीके से नहीं। सभी छः इंच के बने हैं तो छः इंच के होने चाहिए, सात इंच के बने हैं तो सात सात इंच के ही सारे स्टेप होने चाहिए। इस चीज़ का आपने जरूर ध्यान रखना है। इसी के साथ में आपकी अपनी दुकान के अंदर जो टाइल या पत्थर आपने लगाना है वो पत्थर सारा का सारा off white colour, cream colour का पत्थर लगाना है। फर्श की जो ढलान है, फ्लोरिंग की जो ढलान है, वो स्लोप आपका अपना टोटल सारा वेस्ट ऊंचा करके ईस्ट की ओर आपने स्लोप लेके आना है। स्लोप लेके आते हुए, पत्थर लगाते हुए, टाइल्स लगाते हुए इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है। गलती से साउथ का एरिया, साउथ वेस्ट का एरिया नॉर्थ वेस्ट के एरिया से नीचे नहीं हो जाए, बराबर रहे, या आधा इंच साउथ वेस्ट का हिस्सा ऊंचा रहे, यानी दक्षिण पश्चिम का एरिया ऊंचा रहे, नैऋत्य का एरिया ऊंचा रहे। जो आपने स्लोप करना है आपकी अपनी दुकान के हिसाब से, मैं आपको एक बात कहूँगा, दस फुट की यदि गहराई बनती है तो एक इंच का स्लोप बहुत है, और गहराई ज़्यादा है दस फुट के हिसाब से हर दस फुट पे एक इंच का स्लोप कर देना चाहिए। इस चीज़ का आपने ज़रूर ध्यान रखना है। टोटल फर्श की जो ढलान आनी है साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर स्लोप लेके ही आना है आपने। अब मैं आप अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपके अपनी दुकान के अंदर जो रैक्स लगाने हैं, साउथ में जो रैक लगाने हैं वो आपने ब्राउन कलर के या फिर रेड कलर के रैक लगाने हैं। जो नॉर्थ में रैक लगेंगे वो आपके अपने ब्लू कलर के या ग्रे कलर के रैक लगेंगे, और जो वेस्ट में रैक लगाने हैं आपने अपने, वो आपके अपने वाइट कलर या ग्रे कलर। मैं आपको कहूँगा वाइट कलर फर्स्ट में है, ग्रे कलर सेकंड में है, और इसी तरीके से नॉर्थ में ग्रे कलर या ब्लैक कलर, इसी के साथ में साउथ में रेड कलर या ब्राउन कलर। जो फ्रंट का ईस्ट का एरिया है, ईस्ट के एरिया में आपका अपना शटर का कलर मैंने आपको बता ही दिया है। आप तीनों तरफ ही रैक एक ही कलर के करना चाहते हैं तो मैं आपको कहूँगा ऑफ वाइट कलर के होने चाहिए। मैंने आपको शटर का कलर भी बता दिया, रैक्स का रैक का कलर भी बता दिया है, फर्श की ढलान भी बता दिया, फर्श का कलर भी बता दिया। दीवारों पर जो कलर करना है आपने, दीवारों पर कलर आप करते हैं तो साउथ की दीवार पे रेड कलर या पिंक कलर, गुलाबी कलर, वेस्ट वॉल पे only white colour, north wall पे स्काई ब्लू कलर, ये कलर आपने करना है। और सीलिंग में ओनली वाइट कलर। अब मैं आपको काउंटर के बारे में बताना चाहूँगा। आपका अपना काउंटर एल पोजीशन में बनेगा। जो आपका अपना काउंटर बनेगा ये आपका अपना काउंटर बनेगा। आपके यहाँ अंदर आने का रास्ता जो बनेगा ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट के बीच में से बनेगा, क्योंकि आपका अपना नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ वाल से नॉर्थ जोन से होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक रैक लग जाएंगे। ऐसे ही वेस्ट में भी रैक आ जाएंगे आपके अपने, और साउथ में भी कंप्लीट रैक आ जाएंगे। इसी के साथ आपने ये काउंटर बनाया। काउंटर बनाने के बाद ओनर को जो बैठना है साउथ साउथ ईस्ट में बैठना है। ओनर साउथ जोन में भी बैठ सकता है, साउथ साउथ वेस्ट की ओर भी ओनर बैठ सकता है। लेकिन मैक्सिमम केसेस में क्या चीज, क्या चीज़ देखने में आती है, ओनर हमेशा ही फ्रंट में बैठता है। फेस वैल्यू ओनर की फ्रंट में ही होती है, क्योंकि राह चलता हुआ कस्टमर भी, किसान भी, जो बाहर से आने वाला कस्टमर होता है, वो ओनर बैठा है तो दुकान पे आ जाता है, वरना वो कस्टमर दूसरी दुकान पर चला जाता है। इसलिए ओनर को फ्रंट में ही बैठना है। ओनर बैठने को कहीं भी बैठ सकता है, लेकिन ओनर को फ्रंट में ही बैठना है। इसके साथ में आपका अपना जो काउंटर बनेगा वो काउंटर आपका अपना रोजवुड कलर यानी नेचुरल टिक कलर का बनेगा, यानी कि ब्राउन कलर का, रेडिश ब्राउन कलर का आपने अपना काउंटर बनाना है। इसके साथ में कस्टमर आपके यहाँ आता है, कस्टमर के बैठने के लिए कोई सीटिंग आपने बनानी है, रैक के और इसके बीच में आप कस्टमर के बैठने की सीटिंग भी बना सकते हैं। इस हिस्से में आपका कस्टमर आ जाता है, क्योंकि आपकी अपनी दुकान मेरे को मालूम नहीं है शहर के अंदर है या गांव देहात में है या कस्बे के अंदर है। कस्बे के अंदर और देहात के अंदर, गांव के अंदर दुकानें हमेशा ही बड़ी भी बनती हैं। शहरों में भी जो अनाज की, अनाज मंडियों के अंदर दुकानें हैं, वहाँ होलसेल की दुकानें बनती हैं। होलसेल की दुकानों में कस्टमर आता है और 10 मिनट रुकता भी है। रिटेल कस्टमर के साथ साथ में होलसेल वाला अपनी दुकानों के लिए माल खरीदने के लिए कस्टमर आता है, वो 10 मिनट रुकना भी पसंद करता है। तो 10 मिनट जो कस्टमर रुकता है तो उसको सीटिंग जोन देनी पड़ती है, सीटिंग एरिया देना पड़ता है। आने वाला कस्टमर यहाँ बैठ सकता है। इसके साथ में मैं आपको अब बता रहा हूँ सबसे भारी माल आपने कहाँ रखना है। साउथ वेस्ट के एरिया से लेके रैक में तो साउथ में भारी माल लगाना ही है, इसके साथ में वेस्ट में भी आपने भारी माल लगाना है, नॉर्थ में आपने हल्का माल लगाना है, ये ध्यान रखिएगा। भारी माल नहीं आना चाहिए, नॉर्थ में हल्का माल आना चाहिए। और नॉर्थ ईस्ट के हिस्से में कम से कम 3 फुट का एरिया ये खाली रखें। आपकी दुकान का साइज यदि बड़ा है तो 3 फुट का एरिया खाली रख लें, वरना फुट 1.5 फुट का भी एरिया खाली रखेंगे तो भी काम चल जाएगा।
अब मैं आपको बात बता रहा हूँ, अधिकतर किराने की दुकान में क्योंकि आइटम्स बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, फर्श के ऊपर भी सामान लगाया जाता है, बोरियां रखी जाती हैं। वो बोरियां आपने कहाँ से कहाँ तक रखनी है, और देहात के अंदर या कस्बे के अंदर या होलसेल की दुकान के अंदर खल बिनोले का भी काम कर लिया जाता है, खल बिनोला भी रख लिया जाता है, क्योंकि किसान लोग खल बिनोला लेने पर किराने के सामान के साथ साथ में खल बिनोला भी लेने आते हैं। वो सामान आपने कहाँ रखना है, वो बोरियां कहाँ रखनी है, क्योंकि खल बिनोला जिस दुकान में रखा जाता है वहाँ क्वांटिटी में ज़्यादा माल आता है, चीनी, शक्कर, गुड़ ज़्यादा आता है, तेल ज़्यादा आता है, घी भी ज़्यादा आता है। वो ज़्यादा सामान आपने कहाँ लगाना है? टोटल वेस्ट में। वेस्ट के यदि रैक हटा दिया जाए, वेस्ट में आपने रैक नहीं लगाया है, तो आप एक पार्ट में एक आइटम लग जाती है, दूसरे में दूसरी लग जाती है, तीसरे में तीसरी लग जाती है, चौथे में चौथी लग जाती है, पांचवें में पांचवें, छठे में छठी। आपकी अपनी दुकान के हिसाब से बिना रैक के एक आइटम, मैं कहूँगा चीनी को आप साउथ वेस्ट में रखें। बिनोला वजन में हल्का होता है, फैलावट की आइटम होती है, खल फिर भी भारी होती है, बिनोले को आप नॉर्थ वेस्ट में रखें कि ऑयल होता है उसके अंदर। खल में भी ऑयल भी होता है, लेकिन खल फिर भी बिनोले के मुकाबले भारी होती है। खल को आप यहाँ लगाएं, घी तेल को आप बीच के पार्ट में रखें, फर्श के ऊपर रखते हैं तो फर्श के ऊपर और आगे भी आ सकता है, कोई बुराई नहीं है। इसके साथ में दालें होती हैं, दालें भी भारी होती हैं, खूब होती हैं। दालें भी आप कंप्लीट साउथ वेस्ट से लेकर नॉर्थ वेस्ट तक जहाँ भी जगह मिल जाए आपको वहाँ भी लगा सकते हैं। इसी के साथ में साउथ, साउथ वेस्ट से साउथ की ओर भी दालें आपकी अपनी बोरियों के रूप में नीचे लगाई जा सकती है। इसी के साथ नॉर्थ में हल्की सामान, हल्का सामान, चाय पत्ती वगैरह, वो टोटल सारा सामान आपका चाय पत्ती, नमकीन, बिस्कुट सब इधर आ जाएगा। अब मैं आपको बता रहा हूँ आपने अपना गल्ला कहाँ बनाना है। जहाँ ओनर की सीटिंग होगी, सीटिंग के सामने और राइट की ओर आपने अपना रूटीन में यूज करने वाला गल्ला ड्रॉर बनानी है। क्या चीज? अपने सामने और स्लाइटली राइट की ओर। गल्ले को इस्तेमाल करते हुए कंफर्टेबल जोन बन जाती है, इसलिए आपने सामने और राइट की ओर बनाना है। इसी के साथ मैं आपको एक बात कहूँगा, आपकी अपनी यदि होलसेल की दुकान है या रिटेल की भी दुकान है, आपको एक ड्रॉर, एक गल्ला साउथ वॉल पे भी बनाना है।
जो कि नॉर्थ की ओर ओपन होना चाहिए। आप घर से पेमेंट लेके गए हैं, बैंक से पेमेंट आई है, या कोई दुकानदार आपको जो माल उधार लेके जाते हैं वो पेमेंट देके गए हैं, या आपकी अपनी चेक बुक्स हैं, वो सभी आपने साउथ वाली डोर में रखनी है। क्योंकि शाम के समय जिनके पास से आपके पास माल आता है, हर रोज़ नहीं तो हर दूसरे दिन पार्टी आती है और वो पेमेंट ले जाती है। वो पेमेंट आपने यहाँ से निकाल के देनी है, क्योंकि यहाँ जब आप इस ड्रॉर से पेमेंट निकाल के देंगे आपके ऊपर कर्ज नहीं होगा। आहिस्ता आहिस्ता आपकी पेमेंट सारी की सारी उतरती चली जाएगी जो आपने देनी है, कौन सी जो, जो माल आप मंगवाते हैं। और, और यदि आपका अपना एक ही गल्ला है, इसी से पेमेंट आप सामने वाले को देते हैं और इसी का आप यूज करते हैं, आपके सिर के ऊपर से कभी भी कर्ज नहीं उतर पाएगा। ऐसा नहीं कि आपकी अपनी दुकान में माल नहीं है या आपके यहाँ सेल नहीं होती, सेल भी अच्छी होती है, माल भी भरपूर है, लेकिन आपका प्रॉफिट कम हो जाता है। जो माल आपको मिलता है वो माल हमेशा ही आपको महंगा मिलता है बाजार भाव से, क्योंकि जब भी आपकी माल की परचेजिंग होती है हमेशा ही रेट प्लस होके माल मिलता है। रेट ज़्यादा होते हैं तब आपके पास माल खरीदारी होती है, जब रेट डाउन आ जाते हैं तब आपकी खरीदारी नहीं होती। तो मैं आपको ये कहूँगा, आपने अपना प्रॉफिट ज़्यादा निकालना है, प्रॉफिट ज़्यादा बनाना है। कैसे प्रॉफिट? कस्टमर को माल बेच के प्रॉफिट ज़्यादा की बात नहीं कर रहा है, परचेजिंग को लेके। परचेजिंग आप सस्ती करना चाहते हैं तो आपको एक सिर्फ ड्रॉर बनानी है, गल्ला बनाना है साउथ वॉल पर, जो कि नॉर्थ की ओर ओपन होगा। जिनको भी आपने पैसे देने हैं आप सिर्फ इसी ड्रॉर से निकाल के देंगे। रूटीन में आप ये इस्तेमाल करते रहें, कोई दिक्कत नहीं है। जब इसके अंदर पैकेट बन जाए तो वो पैकेट आप इसमें ट्रांसफ़र कर दें। बस मैं आपको एक ही बात कहूँगा, आपने जब किसी को पेमेंट देनी है तो इस ड्रॉर में से कौन सी जो नॉर्थ की ओर ओपन हो रही है इसमें से निकाल के दें। यदि आपके यहाँ लगता है इस तरीके से हम इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, आज भी वो गल्ला आता है, पहले के समय में तो वही इस्तेमाल होता था, एक लोहे का गल्ला आता था जो ऊपर की ओर उठता था, फर्श के ऊपर रखा होता था, वो गल्ला ऊपर की ओर खुलता था। आप वो गल्ला ले आए, उसका इस्तेमाल करें, उसके अंदर भी हमेशा ही बरकत होती है, बरकत होती देखी गई है। प्रैक्टिकली देखने में आती है कि जिनके गल्ले हमेशा ही ऊपर की ओर खुलते थे वो दुकानदार, वो बनिया, वो ओनर कभी भी कर्जे में नहीं गया। जब से डोर सिस्टम आया है तब से जिनके साउथ की ओर या वेस्ट की ओर डोर खुल रही है वो कर्जे में तो नहीं मैं बोल सकता, लेकिन वो फिर भी अधिकतर केस देखने में आते हैं वो कर्जे की ओर गए हैं।
आप मेरे कहे अनुसार जो चीज़ मैंने आपको कही है, आप इस तरीके से अपनी सीटिंग और सेटिंग करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है आपके अपने यहाँ ग्राहकी कस्टमर फुटफॉल अच्छा आ जाएगा, आपका अपना जितना भी कर्ज है सारा का सारा कर्ज लॉसेज उतर जाएंगे। जो मैंने आपको ये एडवाइस दी है, मैंने ये एडवाइस वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की एडवाइस दी है। आप अपना सेटअप करने जा रहे हैं, मेरा अपना ये मानना है आप अपने सेटअप को इस तरीके से कर लीजिए। और मैं एक बात कहूँगा आपको, मेरी एक बार वीडियो देखने के बाद अपने सेटअप में चेंजिंग ना करें। मेरी वीडियो को दो तीन बार देखें, मेरी वीडियो को समझें, अपने आजू बाजू की कोई दुकान देखें जिसकी दुकान बहुत अच्छी चल रही हो, तो आपकी अपनी समझ में ये बात आ जाएगी Bansal जी की वीडियो में कितनी सच्चाई है। जब आपकी समझ में ये बात आ जाएगी तो आप अपने आप ही अपने यहाँ पर चेंजिंग करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ अगले प्रोग्राम में एक बार फिर एक और नए विषय पे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।